भारत कोकिला, सरोजिनी नायडू। देखो माँ, मैंने एक कविता लिखी है। सुनाओ। माता ने आश्चर्य से उसकी ओर देखकर कहा, लेकिन तुम तो बीजगणित के सवाल हल कर रही थी। हाँ, कर तो रही थी, लेकिन जब वह समझ में नहीं आया तो मैंने एक कविता लिख डाली। उसके आग्रह करने पर माँ कविता सुनने बैठ गईं। तभी उसके पिताजी भी वहां पहुंच गए। अपनी ग्यारह वर्ष की बिटिया सरोजिनी के मुख से इतनी सुंदर और सुरीली कविता सुनकर माता-पिता गदगद हो गए। उन्होंने बेटी को शाबाशी देकर कहा, तू तो गाने वाली चिड़िया जैसी है। माता-पिता की यह बात सत्य सिद्ध हुई। अब तो लिखने का जो क्रम चला वह चलता ही रहा। तेरह वर्ष की अवस्था में उस नन्ही बिटिया ने तेरह सौ पंक्तियों की एक लंबी कविता और दो हजार पंक्तियों का नाटक लिख डाला। सरोजिनी का कंठ अत्यंत मधुर था। वे जब कविता पाठ करने लगती तो उनका संगीतमय मधुर स्वर सुनकर श्रोता मंत्रमुग्ध हो जाते। यही कारण है कि सरोजिनी को भारत कोकिला की उपाधि प्रदान की गई। सरोजिनी का जन्म तेरह फरवरी सन अठारह सौ उन्यासी ईस्वी को हैदराबाद में हुआ था। पिता अघोरनाथ चट्टोपाध्याय तथा माता वरदा सुंदरी की काव्य लेखन में विशेष रुचि थी। सरोजिनी ने काव्य लेखन की प्रतिभा अपने माता-पिता से विरासत में पाई थी। काव्य रचना के साथ-साथ सरोजिनी का अध्ययन कार्य भी चलता रहा। सन 1890 ईस्वी में सरोजिनी ने मद्रास विश्वविद्यालय से मैट्रिक की परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की। उसने सब छात्रों में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। एक बालिका के लिए ऐसी सफलता प्राप्त करना उन दिनों असाधारण बात थी। अध्ययन के साथ-साथ सरोजिनी में गंभीरता आती गई। उनकी कविता के विषय भी बदल गए। अब वे अपना समय स्वतंत्र अध्ययन करने और उच्च कोटि की कविताएं लिखने में लगाना चाहती थी। उच्च शिक्षा के लिए इन्हें इंग्लैंड भेजा गया। वहां उनका परिचय प्रसिद्ध साहित्यकार एडमंड गॉस से हुआ। उन्होंने सरोजिनी की कविता लेखन की क्षमता और रुचि को देखकर भारतीय समाज को ध्यान में रखकर कविता लिखने का सुझाव दिया। सरोजिनी के तीन कविता संग्रह प्रकाशित हुए: the golden threshold, the broken wing, the sceptred flute.
लिए बांसुरी हाथों में हम घूमे गाते गाते, मनुष्य सब हैं बंधु हमारे, जग सारा अपना है। ये पंक्तियां द गोल्डन थ्रेशोल्ड की हैं। इस पुस्तक से इंग्लैंड का साहित्य जगत आश्चर्यचकित रह गया। साहित्यकारों, समालोचकों और समाचार पत्रों ने एक स्वर में उनकी प्रशंसा की। भारत ने भी इस सफलता पर सरोजनी का अभिनंदन किया। भारत लौटने पर सरोजनी का विवाह गोविंद राजुल नायडू के साथ हुआ। ये हैदराबाद के रहने वाले तथा सेना में डॉक्टर थे। इस अंतरप्रांतीय और अंतरजातीय विवाह के लिए ब्रह्म समाजी माता-पिता ने सहर्ष अनुमति प्रदान की। उनका वैवाहिक जीवन बहुत सुखी था। गोपाल कृष्ण गोखले तथा महात्मा गांधी के साथ आने पर सरोजनी नायडू राष्ट्र प्रेम तथा मातृभूमि को संबोधित कर कविताएं लिखने लगी। श्रम करते हैं हम कि समृद्ध हो तुम्हारी जागृति का पल। हो चुका जागरण, अब देखो निकला दिन कितना उज्जवल। सरोजनी नायडू की इन पंक्तियों को पढ़कर सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है कि उनका हृदय देश प्रेम से सर्वथा ओतप्रोत रहा। सन 1912 ईस्वी में द बर्ड ऑफ टाइम नामक कविता संग्रह का प्रकाशन हुआ। इनकी प्रशंसा करते हुए यॉर्कशायर पोस्ट नामक पत्र ने लिखा था, श्रीमती नायडू ने हमारी भाषा को तो समृद्ध किया ही है, पूर्वी देशों की भावना और आत्मा से भी हमारा निकट का संपर्क कराया है। समय के पंछी का उड़ने को सीमित विस्तार, परला पंछी तो यह उड़ चला। इन पंक्तियों ने साहित्य प्रेमियों को स्वर्गिक आनंद का अनुभव कराया। सरोजनी नायडू में तारों तक पहुंचने के लिए ऊपर उठने की चाह थी। उन्होंने अपने कविता संग्रह द ब्रोकन विंग में लिखा है, ऊंचा उठती हूं मैं कि पहुंचूं नियत झरने तक, टूटे ये पंख लिए मैं चढ़ती हूं ऊपर तारों तक। गोपाल कृष्ण गोखले सरोजनी नायडू के अच्छे मित्र थे। वे उस समय भारत को अंग्रेजी सरकार से मुक्त कराने का कार्य कर रहे थे। इस कार्य से सरोजनी बहुत प्रभावित हुई। उन्होंने कहा, देश को गुलामी की जंजीरों में जकड़ा देखकर कोई भी ईमानदार इंसान बैठकर केवल गीत नहीं गुनगुना सकता। कवयित्री होने की सार्थकता इसी में है कि संकट की घड़ी में निराशा और पराजय के क्षणों में आशा का संदेश दे सकूं। ऐसा दृढ़ संकल्प करके सरोजनी ने देश भर में चारों तरफ घूम घूम कर स्वाधीनता का संदेश फैलाया। अब इनका अधिकतर समय राजनीतिक कार्यों में व्यतीत होने लगा।
भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होने के बाद उनका कविता लेखन कार्य धीमा पड़ गया, लेकिन जो स्थान अंग्रेजी काव्य में उन्होंने अपने लिए बना लिया था, वह आज भी विद्यमान है। सरोजिनी को लेखनी के साथ साथ वाणी का भी वरदान मिला था। लोग उनके धारा प्रवाह भाषण को मंत्र मुग्ध होकर सुना करते थे। वे पर्दा प्रथा पर प्रहार, हिंदू मुस्लिम एकता पर बल और स्वदेशी की भावना का प्रचार आदि मुद्दों को लेकर देश के विभिन्न भागों में जागृति का संदेश लेकर गईं। इनके जोशीले भाषणों की देश भर में बहुत धूम थी। जब गांधी जी सन 1916 ईस्वी में कांग्रेस अधिवेशन में सम्मिलित हुए, उन्होंने वहां पर भी सरोजिनी को उत्साहपूर्वक भाग लेते हुए पाया। यहीं पर जवाहरलाल नेहरू से उनकी पहली भेंट हुई थी। नेहरू जी ने लिखा है, मैं उन दिनों सरोजिनी नायडू के कई धारा प्रवाह भाषणों से प्रभावित हुआ था। वे राष्ट्रीयता और देशभक्ति से भरी पूरी थीं। सन 1919 ईस्वी में जब प्रथम सत्याग्रह संग्राम का प्रतिज्ञा पत्र तैयार किया गया तो उसमें उन्होंने बढ़ चढ़कर भाग लिया। सन 1922 ईस्वी में गांधी जी पर मुकदमा चला और उन्हें छह वर्ष की सजा हो गई। इस समय सरोजिनी ने खद्दर वस्त्र धारण किया और देश के कोने-कोने में सत्याग्रह संग्राम का संदेश पहुंचाने के कार्य में लग गईं। इस समय ये कवयित्री होने के साथ-साथ स्वतंत्रता संग्राम की उच्च कोटि की नेता भी थीं। सन 1925 ईस्वी में इन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुन लिया गया। इस समय गांधी जी ने उत्साह भरे शब्दों में उनका स्वागत किया और कहा, पहली बार एक भारतीय महिला को देश की सबसे बड़ी सौगात मिली है। सन 1930 ईस्वी में गांधी जी ने नमक कानून तोड़ो आंदोलन में दांडी मार्च किया और नमक कानून तोड़ा। सरोजिनी महिलाओं के दल के साथ पहले से समुद्र के किनारे उपस्थित थीं। सन 1942 ईस्वी में गांधी जी के भारत छोड़ो आंदोलन में उन्होंने भाग लिया। आजादी की लड़ाई में उन्हें कई बार जेल भी जाना पड़ा, लेकिन वे कभी पीछे नहीं हटी। अंततः भारत के लिए वह सुनहरा दिन भी आया जिसकी लोगों को वर्षों से प्रतीक्षा थी। भारत स्वतंत्र हुआ और श्रीमती सरोजिनी नायडू को उत्तर प्रदेश के राज्यपाल पद का भार सौंपा गया। उत्तरदायित्व के इतने उच्च पद पर आसीन होने वाली वे भारत की प्रथम महिला थी। उनके कार्यकाल में उत्तर प्रदेश के सांस्कृतिक जीवन में नया उत्साह दिखाई दिया।
सरोजिनी को इस बात का अच्छी तरह अनुभव था कि नारी अपने परिवार और देश के लिए कितना महान कार्य कर सकती है। इसलिए उन्होंने नारी मुक्ति और नारी शिक्षा आंदोलन शुरू किया। नारी विकास को ध्यान में रखकर वे अखिल भारतीय महिला परिषद की सदस्य बनी। सरोजनी नायडू राजनीतिक एवं सामाजिक जिम्मेदारियों को निभाने के साथ साथ गीत और चुटकुलों का आनंद लिया करती थी। प्रकृति से उन्हें बहुत प्रेम था। जब 30 जनवरी सन 1948 ईस्वी को दिल्ली में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई तो इस वज्रपात से सरोजनी नायडू मर्माहत हो उठी। देश भर में उदासी छा गई। सरोजनी नायडू ने अपनी श्रद्धांजलि में कहा, मेरे गुरु, मेरे नेता, मेरे पिता की आत्मा शांत होकर विश्राम न करे, बल्कि उनकी राख गतिमान हो उठे। चंदन की राख में उनकी अस्थियाँ इस प्रकार जीवंत और उत्साह से परिपूर्ण हो जाएँ कि समस्त भारत उनकी मृत्यु के बाद वास्तविक स्वतंत्रता पाकर पुनर्जीवित हो उठे। मेरे पिता, विश्राम मत करो, न हमें विश्राम करने दो, हमें अपना वचन पूरा करने की क्षमता दो, हमें अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने की शक्ति दो। हम तुम्हारे उत्तराधिकारी हैं, संतान हैं, सेवक हैं, तुम्हारे स्वप्न रक्षक हैं, भारत के भाग्य निर्माता हैं। तुम्हारा जीवन काल हम पर प्रभावी रहा है, अब तुम मृत्यु के बाद भी हम पर प्रभाव डालते रहो। गांधी जी की मृत्यु का आघात उनके लिए बड़ा घातक सिद्ध हुआ। धीरे धीरे उनका स्वास्थ्य बिगड़ने लगा। 1 मार्च उन्नीस सौ उनचास को जब वे बीमार थीं, उन्होंने नर्स से गीत सुनाने का आग्रह किया। नर्स का मधुर गीत सुनते सुनते वे चिर निद्रा में सो गईं। 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को प्रातः साढ़े तीन बजे भारत कोकिला सदा के लिए मौन हो गईं। उनकी मृत्यु तो केवल शरीर से हुई है, अपने यश रूपी शरीर से वे आज भी हमारे बीच में हैं। अपनी एक कविता में उन्होंने मृत्यु को तो कुछ देर ठहर जाने के लिए कहा है। मेरे जीवन की क्षुधा नहीं मिटेगी जब तक, मत आना हे मृत्यु कभी तुम मुझ तक। सरोजिनी नायडू ने जो जीवन भर विभिन्न रूपों में देश की सेवा की है, इसके लिए हम भारतवासी सदैव उनके ऋणी रहेंगे।